तो मदप्रदेश में कोरोना के मरीज तेजी से बढ़ रहे हैं तीसरी लहर में संक्रमन की रफ़तार पहली और दूसरी लहर की तुलना में काफी तेज है पिछले दो दनों में प्रदेश में नए केसिस में 50 फीसिदी की भरूतरी हुई है पिछले 24 खंटे में 151 नए मरीज मिले है और इन सब के बीच कोरोना को लेकर लोग कितने सतर्क है खुपाल की न्यू मार्किट से रियालिटी च्रेक किया है सयूग आकर शिर्मा ले तरीके से मदप्रदेश में केस बढ़ रहे हैं वो चिंता जनक हैं मदप्रदेश की मुख्यां खुच चिंते थे और आप देख सकते हैं दो बच्चों को लेकर चल रहा है मास्क नहीं पेहने भी यह मास्क पेहन लेते आप और बच्चे यह लीजिए पेहन तो लिया है कि नहीं है लापरवाई है लेकिन जैसे ही केमरे के सामने आते हैं यह मैड़म मास्क लगाई मैं मास्क लगाई सही तरीके से मास्क नहीं लगाए हुए है दुकान डारों से ही बात कर लेते हैं क्या लापरवाही है आप देखिए दुकान पर तीन लोग मौजूद हैं कोई मास्क नहीं लगाए बहुए हम मास्क नहीं लगाए दिनबल लगा के खड़े नहीं हो सकते पांट दस मिट के लिए हटा लिए जाता है लेकिन संक्रमन लगाएंगे जो देख रहें केमरे वह भाग रहे हैं यहां से बस दुकान डार लगतार लापरवाही जो लोग हैं वो बरत रहे हैं चारों तरफ एक ही तस्वीर हैं यहां पर मैं बात करूंगा मैं आप भी मास्क नहीं लगाएं आप मास्क नहीं लगाएं आप मास्क नही जा रहे हैं जहां पर लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं आप देख सकते हैं यहां पर भी यहीं न जा रहा है यह दुकान है घड़ी की दुकान है और तमाम लोग जो है अब पीछे जाके मास्क लगा रहे हैं देख सकते हैं आप यहां पर भाईया आपने अभी मास्क पहन लिया लेकिन आपको नहीं लगता है यह लापरवाही तो है सर अब क्या करें पानी पीने अभी मास्क उता रहा था मैंने चारों तरप आप देख सकते हैं कि दो गज़ दूरी मास्क है जरूरी वाले नारे पर नहीं चल रहा है यही कारण है कि संक्रमण राजधानी में तेजी से पैर पसार रहा है यदि समय रहते लोग जागरुक नहीं होती है तो हम कह सकते हैं कि मद्द प्रदेश में तीसरी लहर जिसको लेकर तमाम लोग चिंते थें मद्द प्रदेश की मुखिया चिंते थें वो मद्द प्रदेश में आ जाएगी के रपरस सब्सक्राइब के साथ आकर्श चर्मा बंसल न्यूज भूपाल